नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में, आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं 20 महत्वपूर्ण सामान्य ज्यान प्राश्ण वर उत्तर जो सभी प्रतियोगी परीक्षा, सरकारी, नौक्री और साक्षातकारों के लिए महत्वपूर्ण है. इस चमातर का सबसे ज्यादा उत्पादन करने वाला देश कौन सा है? आपका ओप्शन है A. भारत, B. ब्राजिल, C. चीन, D. पाकिस्तान. इसका सही जवाब है ओप्शन C. चीन. आपका दूसरा सवाल है, IPL की शुरुवात कब से हुई थी? आपका ओप्शन है A. 2007, B. 2008, C. 2009, D. 2010. इसका सही जवाब है ओप्शन B. 2008. आपका तीसरा सवाल है, भारत ने पहली बार क्रिकेट विश्व कब कब जीता था? आपका ओप्शन है A. 1982, B. 1983, C. 1984, D. 1985. इसका सही जवाब है ओप्शन B. 1983, C. आपका चौथा सवाल है, भारत में सबसे कम वर्षा कहां होती है? आपका ओप्शन है A. माव सिन्राम, B. मतुरा, C. जैसल मेर, D. लेह. इसका सही जवाब है ओप्शन D. लेह. आपका पाँचवा सवाल है, किस महासागर में ग्वीपों की संख्या सरवाधिक है? आपका ओप्शन है A. आक्टिक महासागर, B. प्रशांत महासागर, C. अटलांटिक महासागर, D. दक्षिनी महासागर. इसका सही जवाब है ओप्शन, B. प्रशांत महासागर, आपका च्छठा सवाल है, 23. दिसंबर 1911 को पहली बार जनगन मन कहाँ पर गया गया था? आपका ओप्शन है A. मुंबई में, B. कोलकाता में, C. लखनम में, D. साबरमती में. इसका सही जवाब है ओप्शन, B. कोलकाता में. आपका सात्वा सवाल है, मौर्या राजवन्ष का प्रथम शासक कौन था? आपका ओप्शन है A. बिंदुसार, B. चंद्रगुप्त, C. ब्रिहद्रत, D. अशोक. इसका सही जवाब है ओप्शन, B. चंद्रगुप्त. आपका आठवा सवाल है, कुईश्म का सबसे पहला सुपर कम्ट्यूटर कब बना? आपका ओप्शन है A. 1981, B. 1908, C. 1976, D. 1995. इसका सही जवाब है ओप्शन, C. 1976. आपका नौवा सवाल है, निम्द में से किस पोर्ट को पूर्वी भारत का प्रवेश्द्वार माना जाता है? आपका ओप्शन है A. विशाखा पतकनम पोर्ट, B. पोर्ट ब्लेर पोर्ट, C. कोलकाता पोर्ट, D. पारादीप पोर्ट. इसका सही जवाब है ओप्शन, C. कोलकाता पोर्ट. आपका दस्वा सवाल है, सैडल छोटी कहां स्थित है? आपका ओप्शन है A. बेरेन द्वीब, B. लक्षद्वीब, C. मिनी कोई, D. अंदमान वन निको बार द्वीब समुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ आपका ग्यारहवा सवाल है, पर्नपाती वन के स्प्रकार के व्रिक्षों से भरे हुए हैं। आपका ओप्शन है A. बान्स, B. ओक, C. पॉम, D. देवदार इसका सही जवाब है ओप्शन, B. ओक, आपका बारहवा सवाल है, खोखोकी प्रत्येक टीम में खिलाडियों की संख्या होती है। आपका ओप्शन है A. बारह, B. नो, C. साथ, D. छे इसका सही जवाब है ओप्शन, A. बारह, आपका तेरा हुआ सवाल है, खूलों की घाटी किस राज्य में है। आपका ओप्शन है A. उत्तराखंड, B. तमिन नादू, C. जम्मू कश्मीर, D. भारत इसका सही जवाब है ओप्शन, A. उत्तराखंड, आपका चौदावा सवाल है, किसकी समाधी के कारण नंदेर गुरु द्वारा सिखों द्वारा पवित्र माना जाता है। आपका ओप्शन है A. बुरु रामदास, B. बुरु अंगर, C. बुरु अर्जुन देव, D. बुरु गोविन्द सिंग इसका सही जवाब है ओप्शन, D. बुरु गोविन्द सिंग आपका पंद्राव वाँ सवाल है, किस देश में कुत्ते की पूजा की जाती है? आपका ओप्शन है A. टांगो में, B. नार्वे में, C. निपाल में, D. वेटिकन सिटी में इसका सही जवाब है ओप्शन, C. निपाल में आपका सोलहवा सवाल है, कोनार्थ मंदिर का देवता कौन है? आपका ओप्शन है A. कृष्णा, B. शेव, C. सूर्य, D. विश्न इसका सही जवाब है ओप्शन, C. सूर्य आपका सत्रहवा सवाल है, कम्प्यूटर को किस प्रकार की बुद्धी की संग्या दी गई है? आपका ओप्शन है A. मानव, B. कृत्रिम, C. सुर्य, D. अन्य इसका सही जवाब है ओप्शन, B. कृत्रिम आपका अठारहवा सवाल है, कम्प्यूटर का हिंदी नाम क्या है? आपका ओप्शन है A. गन्ना करने वाला, B. संगनक, C. हिसाब लगाने वाला, D. परिगनक इसका सही जवाब है ओप्शन, B. संगनक आपका उन्नीसवा सवाल है, काला गुलाब कहां पाया जाता है? आपका ओप्शन है A. चीन, B. तुर्की, C. भारत, D. अमेरिका इसका सही जवाब है ओप्शन, B. तुर्की आपका 20 वा सवाल है, CPU का पूर्ण रूप क्या है? आपका ओप्शन है A. सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, B. सेंट्रल प्रोब्लम यूनिट, C. सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनियम, D. इनमें से कोई नहीं इसका सही जवाब आप कमेंट बॉक्स पर लिखिए दोस्तों उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आप हमारी चैनल में नया हो तो चैनल को सबस्क्राइब करें मिलती है और एक नया वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद